ओम संति, ओम संति, ओम संति बाबा ने हमें सर्व स्रेष्ट कुछियों का ख़्याना दिया है क्योंकि अगर हम खुछ रहते हैं तो हमारे अनेक व्यार्द संकल्प समाथ हो जाते हैं और खुछी से ब्रेन को बहुत सुंदर वाइब्रेशन्स जाते हैं जिससे मनुस हैल भी भी रहता है और जो खुछ हैं, उनके धर में लक्समी का वास भी होता है जो खुछ हैं, कफलता भी उनको सहज मिल जाती है और हमारी खुसी की जलक तो दूसरों को ये मैसूस कराएगी कि इन्हें सचमुच कोई महान तापती हो गई है संसार में आज खुस रहना बहुत कठिन होता जा रहा है जैसे और सब महगाई बढ रही हैं जैसे खुसी भी महांगी होती जा रही है परिवारों में अपने ही लोग अपनों की खुसी चीन रहे हैं कर्म छेतर पर मनुस खुस नहीं रहता है इसलिए खुसी और मनुवंजन के मनुस ने अने कि स्थूल साधन बनाए हैं रंतु आंत्रिक खुसी का फिर भी अभाव है हम सभी तो संसार में सब से अधिक खुस नसीब हैं भगवान का साथ मिला इस जीवन में याद रखें सारा दिन कारिय करने को मिला भगवान के साथ उसने महानकारिय डे दिया विश्व कल्यान का अपना साथ ही बना लिया हमें सदेर उठते ही भगवान से मिलन होता है पढ़ते हैं तो स्वयम भगवान पढ़ाने आते हैं सोचो हम भोजन भी भगवान के लिए बनाते हैं वो स्वयम हमारे साथ आजाते हैं भुजन स्विकार करने के लिए हम जैसा भाग्यवान कोन होगा सारा दिन हम कारिये करते हैं तो अकेले नहीं करते स्वयम भगवान हमारी चत्र छाया बनकर हमारे साथ रहते हैं तो हम कुछियों के खजाने से स्वयम को भर्गूर करें इस मर्ती में रखें क्या मिला है और सारा दिन रोज क्या-क्या मिलता है बहुत अच्छी बात एक बावा ने कहा तुम जैसा भग्यवानी संसार में कोई नहीं क्योंकि तुम प्रभूपालना में पलते हो सोचो कुन सी पालना सवेरे तुने भगवान स्वयम जगाते हैं फिर पढ़ाने आते हैं फिर ब्रम्मा भोजन खिलाते हैं रात को सुलाने आते हैं और कहा दिन में अगर कोई बच्चा दुखों में आंसू वाहे तो आकर उसके आंसू पहुँचते हैं फिर कहा कि अगर दुनिया वाले ये सब सुने तो कहेंगे भगवान इनके लिए खाली बैठा है क्या और बाबा ने उत्तर दिया तुमने बता दो इस समय भगवान हमारे लिए खाली ही बैठा है वो हमारा साथी है हमारा गुद फ्रेंड है हम उससे कुछ भी शेयर कर सकते हैं जब चाहे उससे बात कर सकते हैं वो सदा हमें मदद देने के लिए तयार है, भगवान का साथ मिला, सोचा तो इतना था कि तुम्हारे दर्सन हो जाएं, पर वो आए हमारे हो गए और साथी बन गए, इतना बड़ा भाग्य हमें निरंतर खुशी प्रदान करता रहेगा, तो पाबा हमारे लिए खाली बैठा ह सोचें, भगवान हमारे लिए खाली हो, तो हमें उसका यूज कैसे कर लेना चाहिए, अपने सद्विवेक का प्रियोग करें, खाली है भगवान हमें मदद करने के लिए सदा केवल गुद्धी का टेलिफॉन मिला दें, और उसकी मदद प्राक्त करने लगें, इस अधिकार का पूरी तरह फाइदा उठाएं, तो आज सारा दिन में हर गंटे बाप दादा को अपने पास बुलाएंगे, निमंतरन देंगे, बाबा अपना धाम शोर कर हमारे पास आजाओ, प्यार से बुलाएंगे, और बेखेंगे दोनों आगे हैं हमारे सामने, और अ वर्दानी हाथ मेरे सिर पर रख दिया है, हर गंटे में एक बार बाबा को अवस्य बुलाएंगे, तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स, ओम श्यंति